कि नमस्कार में हूँ मनोज वर्मा और आप देख रहे हमारा विसेश कार्क्यम अटेंचन क्रसी कानून के विरोध में किसान संग्ठनों का आंदोलन लगतार जारी है लेकिन इस आंदोलन के जरिये कुछ विपक्षी दल अपनी खोई हुई साक और जनाधार वापस पाने को बैतावे खास तोर पर कांग्रेस अपने खोई हुए जनाधार को दोबारा समेटने में जुटी हुई है किसान आंदोलन की इसी कड़ी में सोंबार को भी किसान संग्ठों ने भारत बंद का आवान किया लेकिन मध्य प्रदेश में इसका कोई खास असर नहीं दिखा किसानों की आंदोलन ने अब पूरी तरह राजनोतिक रंग ले लिया है किसान आंदोलन की शुरवात में पंजाब की किसानों का विरोध प्रदर्चन देखने को मिला था धीरे धीरे ये विरोध प्रदर्चन राजनोतिक रंग लेने लगा कॉंग्रिस और उसकी अलग-अलग शाखाओं ने इसमें बहुत सक्रियता दिखाई लेकिन बाद में अन्य ताकते भी इसमें शामिल होती चली गए किसानों ने इसे राजनीती से दूर रखने की भरसक कोशुश की मगर कोई एकनेता ये संगचन नहीं होने से ये संभव नहीं हो पाया जिस तरहे के मुद्दे अब किसान अंदुलन की आड में उच्छाले जा रही हैं वो पूरे अंदुलन पर सवालिया निशान लगा रही है केंद्र स्तरकार के तीनों करशी कानूनों का विरोध कर रहे किसान संगचनों ने सुमवार को भी एक दिवसी भारत बंद बुलाया बंद के दौरान किसानों के धर्ना प्रदर्शन में कॉंग्रस समेत सभी वपक्षी पार्टियां शामिल हुई भुपाल में भी भारत बंद के दौरान करौन मंदी पर आयोज़त कारक्रम में पूर्ब मुख्यमंत्री दिगवज़संगी पहुचे और गेट पर धर्ना दिया पूरे देश में 40 संगत्नों के संयुक्त किसान मूर्चा ने भारत बंद बुलाया था लेकिन मध्यप्रदेश में ये च्छाप नहीं छोड़ पाया किसानों की कंधे पर सवार होकर कॉंग्रस ने मौकी का फाइदा उठाने का प्रयाज जरूर किया लेकिन सफल नहीं हो पाय गौालियर में सलेकर भाजपार कॉंग्रस की नेताओं में जड़ब भी हुई भुपाल में बंद का असर नहीं दिखाई दिया सुभह से ही दुकाने खुली हुई थी कुलार के बाजार खुले रहे तो पुराना शहर की दुकाने भी खुली नज़र आई बंद के आवान को लेकर किसी भी व्यापारिक संगचन ने समर्थन नहीं दिया लेकिन किसानों की कंधी के सहारे कॉंग्रस ने जरू अपनी भाडास निकाल ली इस दवरान दिखवी जो सिंग ने के इंदर श्तरकार पर जम कर हमला बोला उसमें इन कानूनों का कोई उल्ले की नहीं था। इन किसान विरोधी कानूनों के बारे में कोई भी किसान संकठन से इन किसान ये कानून लाने के पहले किसी से चर्चा तर नहीं की गई। ये तीनों कानून क्यों लाए गए एक साथ। इसलिए लाए गए क्योंकि इस देश क पंदरा से अठारा लाख करोड का जो व्यावसाय होता है करशी उदबाद का उसमें बड़ा व्यापारी इसलिए नहीं आ पाता क्योंकि उसे हर मंडी में जाके अपना लाइसेंस लेना पड़ेगा इसलिए उन्होंने कर दिया कि एक लाइसेंस ले लो और देश भर में कहीं स अपना इन पर आउन लाइन ट्रीडिंग कर सकते जिसान यूनियन उसके अंतरगत हम लोग आज आए हैं मैं अनुरोप करूंगा हमारे किसान संगठनों से किसान संगठन जो है राजनेतिक पार्टियों को उनमें आमन्तित करिए ना भात्वा को भी करिए लेकिन राजनेति के लिए आपकी लडाय में किसान और मजदूर के लडाय में ना कॉंग्रिस कभी पीचे हटे है ना कभी हटेगी कॉंग्रस निता राहुल गांधी समेट कई कॉंग्रसी नेताओं ने ट्वीट कर बंद का समर्थन किया वहीं जीतु पटवारी ने भी ट्वीट किया कि आये किसानों के हक में अहिंसक सत्याग्रह को सफल बनाए भूमी पुत्रों के अधिकारों के लिए एक जुठ हो जाएं वहीं किसानों की आड में अपनी राज्यूतिक रूटियां सेख रही कॉंग्रस पर भाजपा ने भी पलटवार किया वीडीशर्मा ने इसे किसानों का नहीं बलकि कॉंग्रस का भारतबंद बताया है वहीं सीएम शिवराज ने भी कॉंग्रस पर पलटवार करते हुए कहा कि कॉंग्रस के नेता किसानों के लिए धरने पर बैठ कर नाटक कर रही हैं पंद्रा महीना में पूरे प्रदेश को खा गए कमलनाथ और अभी पता चला दिग्गी राजा धरना पर बैठें जब तुम मुख मंत्री थे दिग्गी तो दो दो घंटा बिजली नहीं आती थी रे दो दो घंटा बिजली नहीं आती आंदोलन करकरके पता नहीं क्या बना लिया और बिधायक बन गए बिधायक बन के 15 महीने में धेला नहीं दिया आदिवासियों को आदिवासियों के लिए पेसा एक्ट चरन बद तरीके से मद प्रदेश की धरती पर लागू कर दिया जाएगा यह भारती जनता पार्टी की सरकार का फैसला है एक साल से किसान अंदूलन कर रही हैं कॉंग्रस हर बारों का समर्थन करती है लेकिन धरातल पर खोस कदम नहीं उठाती कॉंग्रस को उम्मीद है कि शायद वो किसान अंदूलन के सहारे अपनी कोई जमीन पालेगी लेकिन वो फिलहाल इसमें सफल होती नजर नहीं आती तो इसी पर चर्चा करने के लिए हमारा साथ जुड़ू है अनाधी टीवी के एडिटर नीजी प्रकास भटनागर और वरिष्ट पत्रकार रजनीज जेन सबस्था भी के पर सकता है जिसको इस परकार के कांग्रेस का अंधुल ने देखा इसके पहले देख निया यात्रा कि किसानों के लिए घेर राजनेतिक उसको नाम दिया गया था कई जगे घयते जूटाने की कोशिस की थी अब अअज वी पोस्ला वी दी उन्होंने कि बाकि राजनीति को भी बुलाएक ँख रुर्शी कानून को लएक जो देश नेता के लह बंटे लुकी राजनीति हैं अपकर नहीं लग रहा हरा है। देखें मनोज कांग्रेस तो अब विरोत के लिए कोई बहुत बड़ा प्लेटफार्म रह नहीं गया है अब दिगवीजे सिंग जी जब आज संबोधित कर रहे थे और वो किसान संगटनों से आवान कर रहे थे तो उसमें किसान संगटन कहीं नहीं थे उसमें केवल कांग्रे कांग्रेश के अंदर बंद का बिल्कुली बेहसार है मध्यप्रदेश में कहीं से कहीं तक किसी तरह की एसी कोई खबर नहीं है कुछ एक प्रतिकात्मक विरोत प्रदेशन जो कांग्रेश उसमें शामिल हुई और वो जो कह रहे थे कि राजनीतिक दलों को इससे परेज नह करना था तो कांग्रेश खुद भी आंदोलन कर सकती थी कांग्रेश एक बहुत बड़ा राजनीतिक दल है अभी विपक्ष में वो खुद भी राजनीतिक इशु बना के लेकिन चुकि यह कर्शी कानून तो कांग्रेश खुद लागू करना चाहती थी उसमें हो सकता है कि क्रशी कानून लागू करना चाहती थी उसमें बीजेपी की सरकार ने मोधी सरकार ने थोड़ा बहुत हैर फेर कर दिया हो तो कुल विला के जितनी भी नए जो वह चीजें आई है सामने चाहे जी एस्टी हो चाहे आपका ये क्रशी कानून हो क्रशी कानूनों में सुधार का यह सब कांग्रेस की सरकार के समय की चीजें और उनको इंपलिमेंटेशन बीजेपी की सरकार ने कर दिया तो अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इसमें कांग्रेस इतना विरोध क्यों कर रही है और चुकि उसके विरोध का असर भी नहीं हो रहा है कायदे से अगर इसी तो कांग्रेस के लिए सबसे बड़ी तो चिंता की बात यह है कि उसे क्या करना है यह वो खुद तहीं नहीं कर पा रही है और जो भी कोई आंदोलन होता भी सांदोलन का असर आपको अर्याना दिल्ली या पंजाब तक सिमित दिखेगा मद्यप्रदेश में तो शुरू से ही ह कांग्रेस की सरकार ने कमलनाथ की सरकार ने कर्ज माफी जैसा बड़ा वादा किया था आए वो फिर 15 महीने में जब विदा हो गये तो 28 उप चुनाओं में ये मौका था कि जो किसानों का कर्ज माफ हुआ है वो कांग्रेस का कर्ज उतार देते लेकिन जाहिर है कि वो कर्ज माफ नहीं हुआ था बिल्कुर कर्ज एक धोका साबित हुआ था हमने अनादे टीवी ने बहुत अच्छे तरीके से उस समय इसे तो उससे आप ये समझ सकते हैं कि कांग्रेस किसान अब भरोसा कम से कम मध्य प्रदेश में तो नहीं कर पा रहा है नहीं कर पा रहे हैं रजनी जी जो इस्तिति हैं कांग्रेस की कांग्रेस उनकी अगवा बन नहीं पा रही है कंदय तलास रही है लेकिन आपको लग रहा कि वह अगर पिछलगू बनके भी कांग्रेस क्या हासिल कर पाएगी क्योंकि सामने जो किसान दिख रहे है यह जो कांग्रेस के कार करता है अगर यह इतने सक्षाम होते इनके सार है तो कांग्रेस को किसी और ठीकाने की जरूरती नहीं पड़ती हो खुदी मजबूती से काम कर सकते थे कांग्रेस का मेदानी संग्षन तो समापत है आंदोलन करने की सितियों पर तो रहे नहीं है लेकिन मैं इसको थोड़े से अलग से अलग द्रिश्टी कौन से देखता हूँ एक नागरिक का द्रिश्टी कौन जादर आपको मिलेगा द्रिश्टी कि यह कांग्रेस ना मों के तलास रही है ना किसी की आंदोलन के शामिल हो रही है यह यह और देखनी सामने मेरे को इन आर्सी मैं जैसे आंदोलनों की जो चरण बद्ध़ता है तो यह कांग्रेस और सामेवादी कि इनके जो थिंक टैंक हैं जो दिल्ली बेज़ हैं जैनी यू बेज़ जैसा की आपको एनर्पी पर दिखाता यह कुरा फोट प्रिंट वही है वही उनका वही टूल कर गैसा मामला है पूरा और इनको किसानों के नाम का इस्तमाल रासल यह कर रहे हैं इसमें और नायतक तेश की जनता ने लाल कले का घटना करम जो देखा था वहां पूर इसकी विश्वशनीता समाफ्स हो गई थी और कॉंग्रेस और आंदोलन में जुटे लोग जितनी जल्दी इस सच्चाई को समझ जाएं वो उनके रित्म है और अपना ट्रेक बदल लेना चाहिए इनको अच पंजाब बेस इसलिए आपको लगा पंजाब बेस आंदोलन को कि इसमें अकाली दल मुख्य रूप से इससा जब बना उसके अलग कारण के अकाली दल का कारण ये था केंद्री मंदल में उनको तीन या चार पद मांग रहे थे तो उनको मिले नहीं एक पद उनको दिया जा तो इस तरह से आपको और एक विशेश मर्ग के किसान एक तहजी रूप से जो एनार्थी में दिख रहा था आप वो साथ है तो मैं कह रहा था कि ये किसी भी आंदोलन की नेते की विश्वसी में सा होती है तो ये लाल कले के घटना करम खत्म हुए थी और इसका जो समर्थन का अधार था वो उसके उसकी राजडेतिक वजह थी जो हमने आपको बताया और आप देखिए अमरिंदर वाला जो घटना करम हुआ उसमें एक तो अमरिंदर इस आंदोलन से हट गए सिद्धू जी ने आंदोलन की पूरी फोल खोल दी ये बताके कि ये तो दरसल अकाली द अमरिंदर जी को पहले ही समझ में आ गया था कि ये किसान अंदोलन जो है खास्तों पर देश और पंजाब के नहीं और जिस तरह से वो धीरे-धीरे किनारा उन्होंने किया तो जो सजा उनको मिली है कही और जाई है पंजाब मांदोलन मत करिए जी जो सजा उनको सिद्धू अमरिंदर जी को मिली है उसमें एक बज़ा ये भी है क्योंकि इससे सिद्ध होता है कि ये कॉंग्रेस का अंदोला ने दरसल कॉंग्रेस इस तरह से विभाजनकारी और विद्वाजनकारी एजेंडे सत्ता हासिल करने के लिए जो खेल रही है ये मैं नहीं समझता कि ये एक अच्छी राजनीति का दियो सक है उनको इससे बचना चाहिए और रचनात्मक बेपक्ष की भूमी का हाकलन मतदाता करता है लगता जरूर है कि मतदाता भूल गया लेकिन वोट देते समय ये सारी बातें मतदाताओं की सामूहिक चेतना का हिस होती है कि यह बात कांगरेस के समझना चाहिए और सामयवादियों को समझ में कभी नहीं आएगी उनका तो खेली इस पर आधारे उनका तो क्योंकि दुकान लुट चुकी चाहिए भी एक बड़ा कारण है प्रकाजी एक और चीज़े सांदुलन की राहूल गांधी से लेके पूरी कांगरेस ने इसका समर्थन किया पंजाब में जो जुकर किया रजनीजी ने केवल अम्रस सर में इसका असर दिखाई दिया राजिस्तान में कांगरेस की सरकार एक भी शेहर में इसका असर नहीं दिखाई दिया पूरे नार्थ में कहीं असर नहीं दिखा जो उत्तर से विचार करना चाहिए कि अगर आप समर्थन भी कर रहें तो कम से वाप जहां सत्ता में हैं चतीज गर राजिस्थान या जहां भी पंजाब इसका असर वहां दिख जाता तो कहने को जाता कि आप मजबूती से समर्थन कर रहे हैं देखिए मनों मुझे लगता है कि राजजिनीटी दल के तोर पर कांग्रेस बहुत कम जोर हो चुकी है उसका चुकी कोई आर्गिनाइजेशन नहीं है वागर उसके नेता कोई चीज डिसाइड भी करने तो उसे जमीन पर पूरा करने के लिए जो कारी करता चाहिए जो समर्पीत और सक्री कारी करता चाहिए वो मुझे लगता है कि कांग्रेस के पास नहीं है अब आप देख रहे हैं जिस तरह से रजनीश जी ने बताया है कि अकाली दल केप्टेन अमरंदर सिंग के गट जोड से पंजाब के अंदर वो तो उन्होंने काफी पेसा खर्च भी किया कई सारी सुविधाय किसानों को बॉर्डर पर डटे रहने के लिए लेकिन धीरे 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 वो सब चुकि आपको मेस्पी के उपर खरीदी हुई मेस्पी का पूरा पेसा किसानों के खाते में सीधा गया बीच में कोई बिचोलिया नहीं था पेले आपको 4% आरतियों के खाते में जाता था तो जब किसानों को दिखा के आपको समर्थन मुल्ली भी मिल रहा है, मिनिमम रेट भी मिल रहा है और सरकार उसकी खरीदी भी कर रही है सबसे जादा खरीदी पंजाब में होई तो बेचा किसने खिसान नहीं बेचा किसने सरकार ने खरीदा मसP कटम हो जाएगी जिस चीज को लेके इनका विरोध था और बड़े सेट साउकार जो है वो सारा गेव खरीद ले जाएंगे दान करीद लेंगे लेकिन देखा के सरकार नहीं सारी चीजें खरीदी और बकाइदा इसके अंदर किसानों के संदक्षन की भी पूरी विवस्ता है और मुझे लगता है कि जब केंद्र सरकार बार-बार के रही है कि भाईया आप कोई इशू लेकर आओ इशू बेस्ट तरीके से बात करेंगे क्रशी कानून कट्था ही खतम नहीं करेंगे उसमें संचोधन करने को त्यार तो अब आप चुकि अगर आपको उन कानूनों के बारे में पूरा व करेंगे कानून किसी कीमत पर हम खतम नहीं करेंगे तो अब उसका रास्ता क्या है अब उसका रास्ता आप लगातार आंदोलन कर रहें सरकार आपको दैन भी नहीं दरी नहीं जनता द्यान देरी नहीं जनता का समर्थन मिल रहा है तो इससे किसानों के बीच में तो कोई वह सटान को मिलता बिल्कुल लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है presentations मूलता कांगरेस का एक तरह से आंदो लेने और जिस तरह से रजट जी ने का कि गांगरेस अबह relação पर कुल मिला नहीं है, तो उन्होंने सबसे अच्छा तरीका चुकि इन 7 सालों में जो बोद्धिक आयाशी जो वामपंती करते थे, जो संस्थानों पर उनका कब्जा था, वो भी इन 7 सालों में खतम हो गया क्योंकि उनकी जो प्रतिदोंदी वेचारिक प्रतिदोंदी पार्टी है, वो आ साथा तकलीब अब वामपंतियों को यह है, तो निश्चित तोर पर उनके पास कोई चाहरा नहीं है, कि वो कांग्रेस पर कपजा करें, कांग्रेस के माध्यम से राजनिती करें, और दिग्विजाई सिंग जैसे लीडर, जो रोजाना RSS को और BJP को तो बाद में देते हैं, पहले वो RSS को सबसे बड़े संग विरोधी के तोर पे वो उबरते हैं, सरस्वती शीशु मंदिर पे वो सवाल उठाते हैं, तो कुल मिला के वो काम बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं, जो कम्यूस्टों को करना चाहिए था, वो कांग्रेस मेरे के दिग्विजाई सिंग क वो नुकसान कांग्रेस को हो रहा है, अब ये कांग्रेस का आला कमान ने उन्हें जवाबदारी दीती के वो वो इशु डूढ़े जिस पे केंदर सरकार को घेरा जा सके ले दे के वो सरस्वती शीशु मंदिर और RSS के उपर आके टिग जो उनका फेवरेट सब्जेक्ट है जो उनका फेवरेट सब्जेक्ट है और वो कांग्रेस के लिए नुकसान दाया है कि दिल्ली में उनके जो डिसी सी के अद्ध्यक्स है अनिल चोदरी उनको कांग्रेस की जो पहुंचते है वो तो किसान उनको भगा देते हैं कि गेर राजनेती कांदुला ने और पूरी कां कि लगता आवाज नहीं पहुंच पारी सुद्धिया आपको hen आ अवाज नहीं आरी है आ वज और राजए टो है आपने वाद की कविछ वीचार मिल रहत अमने देखा अतीत में धी पड़ा जो देखा हमने ऊदर्धा है कि चाला किन वीचार दिया था लेकि चंदर गूत करेस्ट और छांग्रेश कों सोचना चाहिए कि वह विचार किसे लिありがとうございます क्योंकि दोनों यूशंकर विचारी आपस मेंनी रहा है तो उसको इंप्लीमेंट काुसे करेंगे टिछ है इंधर के चंदरगुप्त जो है वह समझ नहीं पा रहे हैं और उनके चंदरगुप्त को कोई लाव नहीं मिल रहा है और चंदरगुप्त के सास्थ उनकी जो बेहन है उनको भी लाव नहीं मिल वा रहा है लेकिन आमादवी पार्टी सरी की जो चत्र राजनेतिक पार्टियां है वो लाव ले जा रहे हैं और आगे भी देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा लाव मिलेगा इसका देखिए एक बात को मैं बड़े गोर से कहना चाहूंगा ग कि आंदोलन की जो निरंतरता है और इस आंदोलन की निरंतरता पर भारती जन्ता पार्टी की तरफ से जिस तरह से एक खामोश रवईया अक्तियार कर लिया गया है आप देखेंगे कि नरेन सिंग्स, ओमर जी या कभी-कभी फोड़ा सा शेराज जी बोलते हैं आंदोलन के खिलाफ के किसान बिलों के समर्थन में, नीचे जो आरंब में जिस तरह से भारती जन्ता पार्टी का त्यादर इस आंदोलन क खिलाफ में और खिसान बिलों के समर्थन में उठ खड़ा हुailed था और उसने लिड मैध पहुंचा थी, वह लगवग wen लंब समय से और सोशल मीडिया पर अब एक तरफ प्रचार हो रहा है। ये भारति जंशा पार्टी को राजनेत की रूप से इसका नुक्सान हो सकता है। इस पर गौर्णा करना चाहिए भारति जंशा पाज़ में किसानों का ही नुक्सान होना। यदि कुछ समझोते होते हैं तो और आप ये देखिए कि प्रकाश जी जो बोल रहे थे मैं ये धियान दिलाना चाहूंगा कि यूपीए गवर्मेंट के समय इन बिलों पर पूरी बहस हो चुकी है कपिल सिब्बल के साथ सारे नेताओं के वीडियो आपके पब्लिक दोवेन में आज पड़े हुगी है परयाप से ज्यादा बहस हो चुकी है किसान बिलों पर और ये दरसल किसान कॉंग्रेस की सरकार लान आपके पास परियाप्त जब तक्षे हैं उन तक्ष्यों को आप पाला कॉंग्रेस के लिए पाला छोड़ के एक तरफा वह बैंदान में खेल रहे हैं भारती जनता पार्टी की का केडर जो है और दो नेताओं के लाबाब बाकी नेता तारे खामुशे यह अच्छी इस्ति अब पांच राज्यों के चुनाओं में छे महिने से ज्यादा का समय तो सुनों खुला मेदान छोड़ दिया कि कांग्रेस यह कमूनिश्टी जो कर सकते कर लें प्रकात प्रकात जी एक चोटी चिप पड़ी पिसली बार देरा याद दिलाया अधिक विजे सिंग पर फिर मोंका मिल गया जी को फिर उन्होंने वही किसान कर्ज माफी बुलता ही वेली गोली कांड और तमाम सारी याद दिला दी तो वापस से फिर बनाम लड़ाई बनाम पर नाम विकास, या भी जन्दवाजी है, जब भी दिग विजय सिंग मंद्य प्रदेश में सक्री होंगे, वो भारती जन्दा पार्टी के लिए बहुत अच्छा है, तो कि दिग विजय सिंग के 10 साल को लोग कभी नहीं बूलेंगे, और बीजेपी के जो 15 साल थे, उनों में मतलब मद्य प्रदेश में वो है, उत्पादन, वो काफी बड़ा, सडके काफी जारी अच्छी हुई, अभी बारिश में आज के लम देखने सडके खराब है, लेकिन कुल मिला के मद्य प्रदेश की सडके 15 सालों में बहुत अच्छी रही, पानी की कोई कमी नहीं रही, तो मुझे लगता है कि जो मूलभूत इशू थे उन पर भारती जनता पार्टी की सरकार ने बहुत अच्छा काम किया, तो उसका कारण जनता के अंदर कोई वो नहीं है, लेकिन जैसे ही आप दिखविजाज सिंग को सामने लाओ गए, तो शिवराज सिंग चुवान के लिए मो कोशिस कर रही है, तो पहले तो उसकी मजबूती परखना होगी और यह देखना होगा, इससे फाइदा कितना है, क्योंकि यह तमाम सारे ऐसे इस यूजिस पर कांग्रेस अगर खुद रहके अपने दम पर आंदूरोन करती तो शायद जनता और किसानों की बात करती है, तो दिग्वे सिंग के 10 साल का शार्षन याद जाता है, तो कांग्रेस को सोचना होगा, कि क्या उनके 15 महीनी के कायरकाल में इसी कोई उपलब भी नहीं है, जिस पर बात की जा सके, या बीजबी के 15 साल में सा क्या कुछ हुआ, जिसको वो रिमाइंड नहीं करा पा रही है, झाल